दोस्तो आप लोग देख रहे हैं आपका अपना पेरास चनल अमर सक्सेना फिक्स क्लासिट और मैं हूँ अमर सक्सेना आज हम लोग परकास बेद्धुत परभाब, परकास इलेक्ट्रॉन और परकास बेद्धुत धारा के बारे में जानेंगे काता हमारा पहला परकास बिद्धूत परभाब इसे कहते हैं जब किसी धातू के प्रिश्ट पर परकास आप्तित होती है तो इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन होता है इस घटना को परकास बिद्धूत परभाब कहते हैं कह रहा है कि किसी धातू के प्रिष्ट पर अगर परकास आप्तित होता है तो इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन होता है इस घटना को परकास बद्रुद प्रभाव कहते हैं अगला कता मारा परकास इलेक्ट्रॉन किसे कहते हैं कता जब किसी धातू के प्रिष्ट पर परकास आप्षित होता है तो परकास द्वारा उत्सरजित इलेक्ट्रॉन को परकास इलेक्ट्रॉन कहते हैं कह रहा है परकास इलेक्ट्रोन का प्रवसर दिया जाता है धातू के प्रिष्ट पर परकास आप्तित होता है तो जो इलेक्ट्रोन उत्सरजित होता है उसे परकास इलेक्ट्रोन कहते हैं अगला काता हमारा परकास बिद्धुद धारा किसे कहते हैं परकास इलेक्ट्रोन के परवाह के कारण उत्पन धारा को परकास बिद्धुद धारा कहते हैं कहता है कि जब किसी धातु के प्रिष्ट पर परकास आप्तित होता है तो इलेक्ट्रॉन उत्सर्देत होता है उससे इलेक्ट्रॉन को परकास इलेक्ट्रॉन कहते हैं और परकास इलेक्ट्रॉन के प्रवाह के कारण जो धारा उत्पर होती है उससे हम लोग परकास भी धारा कहते हैं दोस्तो और मुझे अच्छा लगे लाइक करें सब्सक्राइब करें और अन्दे दोस्तों साथ सेर करें